इस वीडियो में हम Madhya Pradesh state counselling registration के बारे में बात करेंगे। इससे पहले कुछ स्टेट के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं, उनका वीडियो मैं chopra neet information YouTube channel पर बना चुका हूं, तो आप वहां से देख सकते हैं। अब Madhya Pradesh state में क्या दूसरे स्टेट के कैंडिडेट भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के लिए एलिजिबल हैं या नहीं हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे इस वीडियो में। इसके अलावा इसके काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में भी बात करेंगे। तो इसके अप्लाई करने के लिए आपको इसकी website D M E dot M P online dot G O V dot in पर visit करना होगा। यहाँ पर विजिट करने के बाद में कैंडिडेट कॉर्नर में आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, वहां से आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसका एक बार हम शेड्यूल देखें तो काउंसलिंग शेड्यूल के लिए online registration form eligible candidate के लिए स्टार्ट हो जाएंगे एमपी पोर्टल पर फर्स्ट नवंबर 2020 से लेके टेंथ नवंबर 2020 तक ये अवेलेबल रहेंगे। इसमें जो वैकेंसी की लिस्ट पब्लिश होगी फोर्थ नवंबर 2020 से लेके ये सिक्स्थ नवंबर 2020 तक। इसके बाद में जो इसमें state merit list registered candidate की डिस्प्ले होगी वो 11 नवंबर 2020 को हो जाएगी इसमें। इसके बाद में चॉइस फिलिंग का जो प्रोसेस है वो ट्वेल्थ नवंबर से लेके 15 नवंबर 2020 तक होगा और फर्स्ट राउंड अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी 19 नवंबर 2020 को। कॉलेज में रिपोर्ट करना है 20 से लेके 28 नवंबर 2020 तक। इसके बाद में आगे सेकंड राउंड का इसमें शेड्यूल दिया गया है। तो सेकंड राउंड में जो वैकेंसी पब्लिश होंगी, जो फर्स्ट राउंड से वैकेंट सीट रहेंगी और सेकंड राउंड के लिए अवेलेबल रहेंगी, वो 5 दिसंबर 2020 को ये पब्लिश हो जाएगी। इसके बाद आपको फ्रेश चॉइस भरना है, उनको लॉकिंग करना है 5 दिसंबर से लेके आठ दिसंबर 2020 तक। इसके बाद में सेकंड राउंड का अलॉटमेंट आ जाएगा 11 दिसंबर 2020 को। इसके बाद में आपको रिपोर्ट करना है 12 दिसंबर 2020 से लेके 17 दिसंबर 2020 तक। इसके बाद में मॉपअप राउंड का शेड्यूल होगा। मॉपअप राउंड के लिए फ्रेश रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे फोर्टीन्थ दिसंबर 2020 से 17 दिसंबर 2020 तक। इसके बाद में जो रिवाइज्ड स्टेट मेरिट लिस्ट जारी होगी वो 18 दिसंबर 2020 को हो जाएगी। इसके बाद में वैकेंसी रहेंगी पब्लिश हो जाएंगी 18 दिसंबर 2020 को और चॉइस फिलिंग लॉकिंग सिस्टम है वो 19 दिसंबर से लेकर 21 दिसंबर 2020 तक अवेलेबल रहेगा और मॉपअप राउंड का रिजल्ट आ जाएगा 24 दिसंबर 2020 को। कॉलेज में रिपोर्टिंग का टाइम होगा 25 से 28 को।
और इसके बाद में स्ट्रे वैकेंसी का जो रजिस्ट्रेशन होगा 29 दिसंबर 2020 को श्योर ये लिस्ट पब्लिश होगी, वैकेंसी पब्लिश हो जाएगी। उसके बाद में आपका चॉइस फिलिंग के लिए 29 से 30 दिसंबर के बीच में होगा इसमें। और आपको कॉलेज जो अलॉट होनी है वो 31 दिसंबर 2020 को क्लोज स्टे वैकेंसी राउंड में ये अलॉट होगी। तो इस प्रकार से आप इसका शेड्यूल देख सकते हैं। अभी हम इसके रूल्स के बारे में बात करें तो इनके गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए जो एमपी स्टेट के स्टूडेंट हैं वो एलिजिबल हैं और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के लिए एमपी स्टेट के स्टूडेंट तो एलिजिबल हैं ही, इसके अलावा अदर स्टेट के कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं इसके लिए। अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि जो अदर स्टेट के कैंडिडेट प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए एमपी स्टेट का रूल यह है कि पहले एमपी स्टेट को प्रायोरिटी दी जाएगी, पहले एमपी स्टेट के कैंडिडेट को प्रायोरिटी दी जाएगी, उसके बाद अगर सीटें वैकेंट रहती हैं तो अदर स्टेट के कैंडिडेट को इसमें चांस दिया जाएगा। मैं आपको यहां पर पहले भी मेरे काफी वीडियो में एमपी स्टेट के लिए बता चुका हूं कि जो प्रीवियस टू थ्री इयर्स में ये देखा गया है कि ये एमपी स्टेट वाले स्टूडेंट को ही प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में सीटें अलॉट होती हैं। स्ट्रे वैकेंसी राउंड में हो सकता है अदर स्टेट के कैंडिडेट को कोई चांस मिले तो। अब इसमें जो रजिस्ट्रेशन होता है अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के लिए वो फर्स्ट राउंड में ही होता है। इसमें दो ही रजिस्ट्रेशन होते हैं, फर्स्ट राउंड में और मॉपअप राउंड में। तो आप इसमें अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं अदर स्टेट के हैं तो फर्स्ट राउंड में ही आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसमें जो इसका आगे रूल दिया गया है वो रूल ये है कि फर्स्ट राउंड में आप जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं प्राइवेट के लिए चॉइस फिल नहीं कर सकते। आप सेकंड राउंड में या फिर मॉपअप राउंड में ही चॉइस फिल कर सकते हैं। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के लिए एमपी स्टेट के कैंडिडेट ही इसमें चॉइस फिल कर सकते हैं फर्स्ट राउंड में। फिर सेकंड राउंड और मॉपअप राउंड में अदर स्टेट कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा, लेकिन सीट वैकेंट रहने पर ही अदर स्टेट के कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा। जब तक एमपी स्टेट के कैंडिडेट अवेलेबल हैं तो पहले एमपी स्टेट के कैंडिडेट को सीट दी जाएगी, चाहे उनके मार्क्स कम ही क्यों ना हो। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ एक ये सलाह देना चाहता हूँ कि अगर आप एमपी स्टेट के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक वेट करना होगा। तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड से पहले अगर आपको और कहीं किसी अदर स्टेट में सीट मिल रही है तो वहां की सीट ऑक्यूपाई कर ले। एमपी के चक्कर में आपकी सीट पर आपको नुकसान हो सकता है। हो सके एमपी में भी आपको सीट ना मिले तो अदर स्टेट में पहले ट्राई कर लें और लास्ट में स्टे वैकेंसी राउंड तक आप एमपी स्टेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अपना भाग्य आजमा सकते हैं इसमें। इसके बाद में इसकी फीस की बात करें तो अभी नया फीस स्ट्रक्चर आया नहीं है। पुराने फीस देखें तो इसमें एट से ट्वेल्व लाख के बीच में इसमें अलग अलग कॉलेज की अलग अलग फीसें दी जाती हैं। ये नया फीस स्ट्रक्चर आएगा तो फिर हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो दोस्तों ये बात थी इसके बारे में, एमपी स्टेट के बारे में। आप एमपी स्टेट की या फिर अदर स्टेट की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ वगैरह, उनकी सीट मैट्रिक्स, फीस के बारे में जानकारी चाहते हैं तो हमारे स्टेट की बुक डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें मैंने कौन सी टॉप प्रायोरिटी में मेडिकल कॉलेज है, कौन सी लो मेडिकल कॉलेज है, ये इसमें दिखाया गया है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी स्टेट का जैसे ही पता लगेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।